तो दोस्तों अगर आपको भूत पकड़ा है तो आपका भूत आपसे खुद आएगा कि हमको इस जगह पे ले करके चलिए और हम इसको छोड़ देंगे और दूसरी बात अगर दोस्तों करें तो भूत और परेत सिर्फ जो है दरीद लोगों को पकड़ते हैं अमीर लोगों को करना ठीक नहीं है अगर बड़ा आदमियत उसके उपर अटक करना ठीक नहीं है तो भूत भी जो होते हैं ना कम जोरों को देख के ही निसाना लगाते हैं तो सच्चा यहे एक भाया का मेरे वीडियो में कमेंट आया था कि तो भूत कभी बड़े लोगों को क्यों नहीं पकड़ते हैं और देहाद की लौँ को पकड़ते हैं अगे będziemy सोब हूज है कि भूत भी आजकल के जो होते ना बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो गए हैं पढ़े लिखों के उपर नहीं नजर डालते हैं और जो सहर में होते हैं उनके उपर नजर नहीं डालते हैं और वह भी देश का भला चाहते हैं अगर अमबानी को भूत पकड़ लेगा तो विचारा देश का क्या होगा किसी बड़े कटिर्केटर को पखड़ लिए किसी बड़ी जूरी को पकड़ लिया तो देश का क्या हो और दूसरी बात पंडत के म Правиль कर दिआ के में प्री जिसमें कुछ illegally ve किसी को नहीं पहचान रही थी किसी को नहीं जान रही थी दोस्तों गवर से सुनिएगा मेरी बात पिरिया जो है ना तो अपने पती को पहचान रही है ना तो अपने सास को पहचान रही है ना तो अपने देवर को पहचान रही है ना तो अपने मा को पहचान रही है लेकिन प तर तो ये थी ही नहीं ओर न मुझे इतनी दूर तक सोच सकता हूं मुझे समझाया गया है मुझे बताया गया है मेरे कि dayMP HR मेरे वडियो में कमेंट किया है और कमेंट परने के बाद दोस्त वा सोच है कि साध ऐसा भी हो सकता है अब दोस्तों यहां पर बात आती है मान ना मान मैं तेरा महमान मानो तो गंगा मानो वर्ना तो पहता पानी क्योंकि हम लोग भी उसमें प्रिया के साथ ही थे जिसमें प्रिया होस्पीटर में थी डॉक्टर अमर ना जूड बोल सकते हैं प्रिया जूड बोल सकते हैं प्रिया कि algunas obitvation पास माणैं सधीर फिल्ट thus कि जाते ही पंदरह मिनट के अंदर सही हो ई आप प्यों डोस्तों इसी बाटों कोल ले कर यह कुछ लोग अमरनाथ की उपर उटारे हैं कुछ लोग करें उनका घर पलस्तर नहीं हुआ है कुछ लोग करें उनका ब्यूज नहीं आ रहा है लेकिन दोस्तों इसमें कहने वालों की गलती नहीं है और कहने वालों की गल्ती हम इसलिए नहीं देंगे क्योंकि हमारे यूटूब पर हो ही यही रहा है हमारे यूटूब पर यह वरा कि अगर आज हमारे उपर स्रियल में सही में कोई प्राब्लम आ गई और हमें आपके मदद की जवरत है और मैं वह प्राब्लम अगर आपके साथ सेर करूंगा तो आप भी उसको नाटक का ही रूप देंगे कि यूज के लिए नाटक कर रहा है पैसे के लिए नाटक कर रहा है क्यों कि 90 परसेंट लोग ऐसा करते हैं और दोस्तों ऐसा ने पूरे भारत में नहीं ऐसा होता है सिर्फ हमारे यूपी में ही ऐसा होता है हम तो बिहार में भी इतना ज्यादा नहीं होता है और यूपी में भी सिर्फ दो ही जिली में ऐसा होता है एक गोरकपूर और एक संथ कभी नाटक करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है ब्यूज आता है तो बहुत अच्छा लगता है डॉलर आता है तो बहुत अच्छा लगता है पैसा आता है तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन इसी नाटक नाटक में किसी की इजट चली जाती है किसी की जान चली जाती है किसी की जिंदगी बरबाद हो जाती है वो कितना अच्छा लगता है तो दोस्तों किस बात पे माना जाए और किस की बात को ना माना जाए हम लोग बहुत कन्फूज हो गए आज कर देखिए जिससे अमरनाथ को लोज नहीं है जिससे अमरनाथ मिले नहीं जो अमरनाथ को जानता नहीं है वो तो बिंदास कुछ भी बोल देगा ना टाक है बहाना लेकिन जो अमरनाथ को जानता है, जो उनसे मिला है, जिसको वो जानते हैं, उसको कोई बात बोलने के लिए सव बार सोचना पड़ेगा, और सच्चाय की जड़ तक जाना पड़ेगा, तब वो किसी बात की पुष्टी 100% करेगा, कि ये सत्य है या असत्य है। लेकिन दोस्तों, एक बात इतनी तो सही हम जरूर कहेंगे, कि अमरनाथ नाटक नहीं करेगा, क्योंकि अमरनाथ को नाटक करने की कोई वजय नजर ही नहीं आ रहे है, उसकी साधी हुई आवलों को पता है, तीन दिन के अंदर साधी भी होगई, प्यार भी होगया, बिदाय भ कि अमरनाथ को नाटक की करना था तो ऐसा नाटक नहीं करता कि वो पकड़ा गया है, क्योंकि हमने उसकी खुद हालत देखी थी, क्या सही है, क्या गलत है, आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, चार दिन के बाद दोस्तों, आप लोगों को पता चल जाएंगी, जिस तरह से म बहुत लेट हो गया पर्दा हटने में, हम लोगों की आख की पट्टी खुली, लेकिन बहुत देर से खुली, कब खुली जब वो इस दुनिया में नहीं रही, कब खुली जब विसुनुराज जेल में चले गए, तो दोस्तों, ऐसा दुबारा ना हो, आप ही लोगों किस तरह से काम किया जाए, अगर सही सही काम करते हैं, तो भी प्रॉबलम है, तेड़ा काम करते हैं, तो भी प्रॉबलम है, चली अच्छा में एक बात बताई आप लो, अगर वो एक यूटूबर है, ब्यूज के लिए मलब यूटूब के लिए वो सारी जिंदगी अपनी बरबाद कर दिया यूटूब से वह कुछ करना चाहता है अब साधारन साथ सींपल सा घर में बैट के वीडियो बना रहा है तो थोड़ा सा अगर नाटक ही कर दिया मैं माल लिया थोड़ा सा अगर नाटक ही कर दिया है तो यह मनुरंजन का केंद्री आप यह मनुरंजन ही करन नुन्ही 5 जूनु कर दिया तो कियो लोह से जल गई वेसके नातक कर ने से किसी की जेब से पैसा निखले क्या अमननाथ की कौश 129 वे उन नातक करने तो मि लो घ्यू । ऑधी कि हमको मदद कीजिए कीजिए दोस्तों देखिए हम काना नहीं चाहते हैं बूरा भी लगेगा उनको जैसे गुडिया लच्मन थोड़ी थोड़ी बात पे आप लोग मदद कीजिए एक तबियत खराब है मेरे बच्चे का मेरी बीबी का वह हमेशा ऐसे करता है तीसलिए सब आप लोग ऐसा है कर रहे हैं अगर देखिए जो सथ अगर जुट बोलते हैं मना तो मैं एकी कॉल की बोले हाई जगा आ जाए रोस्तंपू हम गये महां पर गारेट मीले भी आ जैसे देखिए पैसे उनकी ममी रोनी लगी तो दोस्तों देखिए कुछ भी आप लोग कह आती हैं तो इंसान दवा और दुआ दोनों करता है बस वो चाहता है कि मेरे घर से यह मुसीबत दूर हो जाए मेरा जो मेंबर एक परिवार का उसकी बीमारी ठीक हो जाए कैसो भी ठीक होनी चाहिए बस अब उगलिया इसलिए उठ लोग जानते हैं वो यूटूबर वो फे आप लोग हमारा देखिएगा चरू और आप लोग एक दम समझ लिजे सच्चाई और कुछ ऐसी बाते हैं कि मैं आप लोग के सामने लेकर आओंगे और आप लोग वीडियो ज़रूर आठ बजे देखिएगा चलिए बस्तों बाए बाए